Wizard का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Wizard का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है, एक तो नाउन के रूप में और दूसरा एडजेक्टिव के रूप में। नाउन के रूप में Wizard का अर्थ होता है प्रवीण। प्रवीण मतलब जो किसी चीज़ में बहुत माहिर हो, अभिचारक या जादूगर। एडजेक्टिव के रूप में Wizard का अर्थ होता है इंद्रजालिक, यानी कि इंद्रजाल का या इंद्रजाल से बना या जादुई। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह ऊँटों के साथ एक जादूगर था, तो आप कहेंगे he was a wizard with camels, he was a wizard with camels. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह कंप्यूटर की जादूगर है, तो आप कहेंगे she is a wizard with computers, she is a wizard with computers. या अगर आप ये कहना चाहें कि जादूगर ने एक मंत्र पढ़ा, तो आप कहेंगे the wizard recited a spell, the wizard recited a spell.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।